नमस्कार, Darsh News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। बिहार के पूर्णिया से निर्दलीय सांसद pappu yadav पर लगातार संकट के बादल मंडरा रहे हैं और इसके पीछे की वजह है Lawrence Bishnoi gang की ओर से उन्हें लगातार मिल रही धमकियां। जी हां, बता दें कि एक बार फिर से pappu yadav को Lawrence Bishnoi gang की ओर से धमकी मिली है। उनके कार्यालय में धमकी भरे मैसेज और कॉल आए हैं। वहीं इस बार सांसद के पीए को व्हाट्सएप चैट के जरिए धमकी दी गई है। इसे लेकर pappu yadav के निजी संसदीय सचिव मोहम्मद सादिक आलम ने नई दिल्ली के कनॉट प्लेस थाने में शिकायत दर्ज कराई है। उन्होंने पुलिस को चैट का प्रिंट भी दिया है। मालूम हो कि pappu yadav को इससे पूर्व भी जान से मारने की धमकी मिली थी, जिसके बाद पुलिस ने दिल्ली से महेश पांडे नाम के एक आरोपी को गिरफ्तार किया था। बता दें कि महेश पांडे का Lawrence Bishnoi से कोई कनेक्शन नहीं मिला था। इधर व्हाट्सएप चैट पर अगर गौर किया जाए तो उसके मुताबिक pappu yadav को इस बार सुपारी लेकर जान से मारने की धमकी दी गई है। सांसद के निजी सचिव के मोबाइल नंबर पर देर रात दो बजकर पैंतालीस मिनट और सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर धमकी वाले मैसेज भेजे गए हैं। जिसने मैसेज भेजा है उसका नाम स्क्रीन पर कोडी भाई दिख रहा है। प्रोफाइल की तस्वीर में Lawrence Bishnoi की फोटो लगी हुई है। बता दें कि पहली बार pappu yadav को यूएई के नंबर से धमकी मिली है। वो नंबर बाद में महेश पांडे नाम के आरोपी की साली का नंबर निकला। तो वहीं इस बार pappu yadav को कोडी भाई वाले मोबाइल नंबर से व्हाट्सएप के जरिए धमकी मिली है। वहीं पूर्व वाले मामले में पूर्णिया के एसपी कार्तिकेय के शर्मा ने बताया था कि गिरफ्तार आरोपी को रिमांड पर लेकर पूछताछ की जाएगी। उसके अलावा सांसद की ओर से मुहैया कराए गए अन्य नंबरों की जांच भी पुलिस करेगी। ध्यान रहे कि pappu yadav ने लॉरेंस गैंग से अभिनेता सलमान खान को धमकी मिलने के बाद एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पोस्ट शेयर किया था। उसके बाद लॉरेंस गैंग को चुनौती देते हुए उसके नेटवर्क को 24 घंटे के भीतर ही खत्म करने की बात कही थी। इस पोस्ट के कुछ ही दिन बाद pappu yadav को महेश पांडे ने कॉल किया था, जिसे Lawrence Bishnoi gang का कॉल बताया गया। pappu yadav ने इसे लेकर केहाट थाने में प्राथमिकी दर्ज भी कराई। इसमें लॉरेंस के कथित गुर्गों की ओर से pappu yadav को कर्म से लेकर कांड करने तक की धमकी दे दी गई थी। इस धमकी के बाद pappu yadav ने केंद्र और राज्य सरकार से अपनी सुरक्षा बढ़ाने की मांग की थी। pappu yadav को पहले से वाई श्रेणी की सुरक्षा मिलती है, अब वे जेड श्रेणी की सुरक्षा चाहते थे। हालांकि पुलिस की जांच में आरोपी पकड़ा गया। अब दोबारा धमकी मिलने के बाद फिर से पुलिस जांच में जुट गई है। देखना होगा कि pappu yadav की ओर से इस बार क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।